हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है नो मैन आर फॉरेन, यानी कि कोई भी व्यक्ति को हमें विदेशी नहीं समझना चाहिए। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। वैसे ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। सो लेट्स स्टार्ट इट. तो ये जो पूरा चैप्टर है इसमें पोएट हमें क्या कहना चाह रहे हैं, पहले हमें उसके बारे में अच्छे से समझना चाहिए। तो जो पोएट हैं वो हमें इस चैप्टर के द्वारा, इस चैप्टर के द्वारा हमें अच्छी तरीके से ये समझाना चाहते हैं कि हमें किसी के भी साथ भेदभाव नहीं करनी चाहिए, उसके साथ बुराई की भावना नहीं रखनी चाहिए। जैसा कि कई लोग रखते हैं कि वे कहते हैं नहीं वे वो विदेशी ख़राब हैं और वे उससे हमें नहीं भाईचारा करना चाहिए, वे दूसरी जगह के रहने वाले हैं, या फिर मतलब कि उनके अंदर बहुत ही ज़्यादा भेदभाव होता है बाहरी के लिए, या फिर उनके राज्य में या फिर उनके देश में अगर कोई नया आता है तो। सो चलिए इसे अच्छी तरीके से अब line by line wise and paragraph wise समझते हैं। तो जो पहली लाइन है वो है remember no man are strange no country foreign, यानी कि कह रहे हैं कि हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति हमारे लिए अजनबी नहीं होता है और ना ही कोई कंट्री हमारे लिए विदेशी होती होनी चाहिए। बीनीथ ऑल यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मतलब कोई भी कपड़ा हो या फिर कोई भी ड्रेस हो जो कोई पहनता हो, तो सभी ड्रेसेस के नीचे अ सिंगल बॉडी ब्रीथ, एक ही बॉडी सांस लेती है, यानी कि एक ही प्राण होता है। तो ये तो हो गया इसकी मीनिंग। अब चलते हैं तीसरी लाइन की तरफ। Like ours the land our brothers walk upon, is earth like this in which we all shall lie. अब वे कह रहे हैं कि हमारे तरह, यानी कि हमारे अपनों की तरह, जैसे हमारे भैया होते हैं और हमारे पेरेंट्स होते हैं और हमारे सिस्टर्स होती हैं, उसी तरह the land our brothers walk upon, तो उसी लैंड पे हमारे ब्रदर्स, हमारे भाई, यानी कि जो दूसरे देश से लोग आ रहे हैं वो भी तो हमारे भाई ही हैं। Is earth like this in which we shall lie, तो अर्थ के इसी अर्थ में, इसी मिट्टी में एक दिन हम सब मर जाएंगे। तो पोएट यही इस पूरे पैराग्राफ, अब मैं इस पूरे पैराग्राफ का मतलब समझाता हूँ। पोएट इस पूरे पैराग्राफ में यही कहना चाहते हैं कि यहाँ इस ये जो पूरा संसार है, ये जो पूरी अर्थ है, यहाँ पे कोई भी स्ट्रेंज नहीं है, कोई भी अजनबी नहीं है, सब और कोई भी कंट्री फॉरेन नहीं है, सभी लोग हमारे लिए सेम है। और एक यूनिफॉर्म के नीचे, यानी कि किसी एक ड्रेस के नीचे एक प्राण जिंदा है। जैसे इस हमारे कपड़े के नीचे एक प्राण जिंदा है, वैसे आपके कपड़े के नीचे भी एक प्राण जिंदा है। तो प्राण तो सेम है, तो हमें भेदभाव इसीलिए नहीं करना चाहिए। उनके पास भी हार्ट है, हमारे पास भी हार्ट है। तो पोएट यही कहना चाह रहे हैं कि हमें भेदभाव नहीं करना चाहिए। They too aware of sun and air and water, वे लोग भी सन, एयर एंड वाटर को जानते हैं।
Are fed by peaceful harvest by war's long winter starved. और वे भी फसलों के ऊपर ज़िंदा रहते हैं, यानी जो हार्वेस्ट होती हैं उनके ऊपर वे लोग भी निर्भर रहते हैं। वे लोग भी, उनके कहने का यही मतलब है कि वे लोग भी अन्न ग्रहण करके ज़िंदा रहते हैं और हम लोग भी अन्न ग्रहण करके ज़िंदा रहते हैं। By war's long winter starved, यानी कि जब हम लोग युद्ध कर रहे होते हैं आपस में, जब मानव जाति आपस में युद्ध कर रही होती है, तब जो सैनिक होते हैं, जो भूखे होते हैं, तो वो भी तो अन्न ग्रहण करके ही ज़िंदा रहते हैं और आप भी तो वही कर रहे हैं। ये तो है नहीं कि वो कोई एलियन है, वो कोई दूसरा चीज़ खाते हैं। तो इसीलिए हमें अपने अपने से भेदभाव नहीं करना चाहिए। Their hands are ours and in their lines we read a labour not different from our own. अब वे कह रहे हैं कि उनके जैसे हाथ हैं वैसे हमारे भी हाथ हैं। And in their lines we read, lines का मतलब कि उनकी हैंड की लाइन, उनकी जो पाम होती है उसकी लाइन की बात कर रहे हैं। तो उनकी जो पाम की लाइन है वो हमारे हैंड जैसे उनकी हैंड है वैसे हमारे भी हैंड्स हैं। तो उनकी जो हाथ में, आ, उनकी जो पाम में लाइंस है वो भी हमारे में लाइंस हैं। A labour not different from our own, और एक लेबर जो कि हमारे लिए सब कुछ काम करता है वो भी हमसे डिफरेंट नहीं है, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं कि लेबरों से भी बहुत ही ज़्यादा भेदभाव करते हैं, भले ही वो अपने ही कंट्री का हो तो तब भी उससे बहुत भेदभाव करते हैं, उससे काफ़ी दूरी बनाए रखते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों का बहुत लोग अच्छे से बुराइयाँ करते हैं, तो कोई लोग इसका बहुत अच्छे से पालन करते हैं। तो इस संसार की जो सारी बुराइयाँ हैं वो पोएट यहाँ से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। Remember they have eye like our that wake or sleep and strength that can be won by love. वे कहते हैं कि याद रखिए कि उनके पास भी आँखें हैं, जैसे हमारे पास दो आँख हैं वैसे उनके पास भी दो आँख हैं, और हमारी भी आँखें सोती हैं या फिर जागती हैं, उनकी भी आँखें सोती हैं भी हैं या फिर जागती हैं। तो इससे जो पोएट हैं वो कह रहे हैं कि इस तरह से अगर हमें किसी का दिल जीतना है तो हम उसे प्यार से दिल उसका जीत सकते हैं, क्योंकि अगर हम लड़ाई झगड़ा करेंगे आपस में तो सिर्फ जो पूरी मानव मानव जाति है, जो पूरी ह्यूमैनिटी है, वो सिर्फ डिस्ट्रॉय होगी। अब भाई अगर हम किसी का, अगर आदमी ही आदमी का कत्ल करेगा तो डिस्ट्रक्शन ही ना होगा, बताइए, डिस्ट्रक्शन नहीं होगा। तो यही पोएट यहाँ पे कहना चाहते हैं। In every land is common life, मतलब कि जहाँ जहाँ पर ये संसार फैला है, जहाँ जहाँ तक ये लैंड है वहाँ पर सब जगह ही कॉमन लाइफ है। That all can recognise and understand, और जितने भी मानव होते हैं, जितने भी ह्यूमंस होते हैं, वे सभी रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, यानी किसी भी चीज़ों को याद रख सकते हैं और उसके बारे में समझ सकते हैं।
Let us remember whenever we are told to hate our brothers, it is ourselves that we shall dispossess, betray, condemn. Remember we who take arms against each other. अब पोएट हमें ये बता रहे हैं कि हमें आपस में नहीं झगड़ना चाहिए, जैसे कि सभी लोग झगड़ते हैं और हम, हम जो होते हैं, मनुष्य जो होते हैं, वो दूसरे मनुष्य के ऊपर हाथ उठाते हैं या फिर उन्हें हथियार से मारते हैं। तो इस तरह से जो हमारी अर्थ है वो ही यहाँ पे पॉल्यूटेड हो रही है और उसे ही यहाँ पे काफ़ी नुकसान हो रहा है, क्योंकि जब अर्थ पे ह्यूमंस ही नहीं रहेंगे तो आखिरकार जब ह्यूमैनिटी ख़त्म हो जाएगी तब हम किससे युद्ध करेंगे। तो पोएट यही बताना चाहते हैं कि हमें युद्ध नहीं करना चाहिए। तो उम्मीद है आपको यहाँ तक बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो जो लास्ट पैराग्राफ है वो है, It is the human earth that we defile, our hells of fire, dust, outrage of innocence, of air is that is everywhere our own. Remember, no men are foreign and no country are strange. अब यहाँ पे जो पोएट कह रहे हैं कि जो ह्यूमंस होते हैं इस अर्थ के, वे भी तो सेम ही हैं। मतलब कि जैसे आपके दो पैर हैं, मतलब जितनी चीज़ें आपके पास हैं उतना लगभग सभी के पास हैं। क्योंकि आजकल कई लोग आ, मतलब कि आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, अपाहिज होते हैं जिन्हें गॉड नहीं देते हैं, तो वो अलग बात होती है। पर लगभग सभी मेंस के पास सेम ही, आ, मतलब कि सेम जितने इनके पास हाथ हैं उनके उतने पास जो यहाँ जिस, जिनके इतने पास पैर उनके इतने पास भी पैर होते हैं। मतलब कि लगभग हर चीज़ सेम होती है, एक एक को का, का, काफ़ी कम लोग को छोड़ के। Of air that is everywhere our own. और वे कहते हैं कि हमारे देश में ही नहीं उनके देश में भी तो हवा है, यानी कि जो एयर है वो तो हर देश में है। क्या एयर उनके देश में और हमारे देश की एयर कभी लड़ाई करती है? नहीं ना। तो उसी तरह से हमें भी नहीं झगड़ना चाहिए। Remember no men are foreign and no countries strange. वे कहते हैं कि हमेशा याद रखना चाहिए कि कोई भी ना तो मैन फॉरेनर है, ना तो कोई मैन विदेशी है, ना ही कोई मैन हमारे लिए अजनबी है। तो ये जो पूरी पोएम है इसमें पोएट हमें भेदभाव के बारे में बता रहे हैं कि कैसे काफ़ी लोग फॉरेनर से भेदभाव करते हैं। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से पूरा अच्छे समझ में आया होगा। सो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्तों की भी मदद हो सके। सो थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।